हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में डिज़ाइनर स्लीव्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये स्लीव्स बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक सिंपल पैटर्न यहाँ पर कटिंग करना है स्लीव्स का, जैसे हम नॉर्मल अपने ब्लाउज़ के लिए कटिंग करते हैं। तो एक लाइन ड्रॉ करके मैंने पेपर को सीधा कर लिया है। पेपर के बंद भाग को मैंने अपनी तरफ रखा हुआ है। टोटल स्लीव्स की लंबाई ली है पाँच इंच, आप अपने अकॉर्डिंग साढ़े पाँच छः इंच भी ले सकते हैं। इसके बाद एक सीधी लाइन फिर से बना लेंगे और आपके ब्लाउज़ का जो भी आर्म होल होता है ब्लाउज़ या ड्रेस का, आप नाप कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पर आठ इंच रखा है और ढाई इंच पर इसे डाउन रखा है। सिंपल स्लीव्स का पैटर्न हम इस तरीके से बना लेंगे। नीचे का गोलाई आपका जो भी होता है, मेरे मेजरमेंट में सात इंच है, उसका आधा लिया है साढ़े छः इंच और यहाँ पर तेरह इंच है, उसका हाफ लिया है साढ़े छः इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। तो डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए लिया है। आपने अपने ब्लाउज़ में जितना मार्जिन लिया है उतना ही आपको यहाँ पर भी लेना है और इसे इस तरीके से कटिंग कर लेना है। इस स्लीव्स को बनाने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि हम एक सिंपल पैटर्न यहाँ पर कटिंग कर लें। तो जैसे आप बनाते हैं पेपर पे उस तरीके से भी आप बना सकते हैं। मैंने आपको बता दिया है सिंपल कैसे बनाना है आपको। इसके बाद हमने गहराई भी दे देनी है। तो आधा से पौना एक इंच अंदर की तरफ करते हुए मार्किंग करेंगे। एक पत्ती जैसा शेप बना लेना है आपको और इस तरीके से फ्रंट के लिए इसे कट कर लेना है। कटिंग मैंने यहाँ पर कर ली है। अब आपको इसके लिए ज़रूरी मार्किंग करनी है। तो सबसे पहले एक लाइन आप सेंटर पे बना लीजिए इस तरीके से। अब मैं आपको बताती जाऊंगी कि कहाँ से आपको कितना मार्किंग करना है। तो मैंने इस पेपर के ऊपर लिख भी दिया है कि कितना मार्किंग आपको करना है। तो ध्यान से देखिएगा, दो इंच इस तरफ से लिया है और दो इंच मैंने इस तरफ से लिया है। ये देखिए, अब इस लाइन को हमें बिल्कुल सेंटर से मिला देना है। यहाँ पर हम जो भी लाइन ड्रॉ करेंगे इसे हमने सेंटर पे मिला देना है इस तरीके से। दो इंच यहाँ से लिया है और दो इंच यहाँ से लिया है। अब हमने मार्किंग करनी है 1.5 इंच पे। ये देखिए, यहाँ पर मार्किंग करेंगे 1.5 इंच, डेढ़ इंच इस तरफ से और डेढ़ इंच इस तरफ से लेंगे। इसे भी हमने नीचे सेंटर की तरफ मिला देना है। तो ये स्लीव्स देखने में ज़रूर आपको टफ लगेगी, पर ये बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है और सुंदर भी लगेगी। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर मैंने 1.5 इंच और 1.5 इंच देखिए इस तरीके से मार्किंग किया है। इसके बाद हमें लेना है वन इंच, वन इंच इस तरफ से और वन इंच इस तरफ से, दोनों तरफ वन वन इंच लेते हुए इसे भी आपको नीचे की तरफ से मिला देना है इस तरीके से। तो बस इतनी ही मार्किंग हमें इस पेपर के ऊपर करनी है।
पेपर के ऊपर मैंने मार्किंग इस तरीके से देखिए कर ली है। पहले हमने दो इंच लिया था, फिर डेढ़ इंच, फिर वन इंच। इस तरीके से मार्किंग करने के बाद अब हमने लाइन के साथ साथ इसका कटिंग कर देना है। इस तरीके से पूरा कट नहीं करेंगे, थोड़ा सा छोड़ देंगे ताकि ये पेपर अलग अलग ना हो। एक एक करके सभी पैटर्न को हमने इस तरीके से यहाँ पर कट कर लेना है। देखिए बराबर से कटिंग करेंगे। ये देखिए खुलने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखेगी। अब हमने क्या करना है, फैब्रिक ले लेना है। तो मैं आपको बता दूं कि ब्लाउज़ के फैब्रिक पर इसे बनाना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि इसके लिए हमें कपड़ा ज़्यादा लगता है। तो हो सके तो आप अलग से कपड़ा ले सकते हैं या फिर आप अपने जो भी फैब्रिक है उसे अलग से कॉन्ट्रास्ट करके भी आप इसे बना सकते हैं, या जो भी आपके साड़ी में या ब्लाउज़ में कलर कॉम्बिनेशन होता है आप वो ले सकते हैं, या फिर आप बॉडी वाला जो पार्ट है वो अलग कपड़े का बना लें और जो मेन कपड़ा आपका ब्लाउज़ का होता है उसका आप स्लीव्स बना लें, ऐसे भी आप कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर जो कपड़ा लिया है इसकी चौड़ाई आप देख सकते हैं ज़्यादा है, तो स्लीव्स के ऊपर से और नीचे से फैब्रिक थोड़ा ज़्यादा रहना चाहिए ताकि हमें एक्स्ट्रा इसे फैलाने में एक्स्ट्रा फैब्रिक चाहिए। तो मैं दो स्लीव्स की कटिंग यहाँ पर साथ में कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर देखिए दो कपड़े को साथ में रख दिया है। अब हमने यहाँ से भी इसे बढ़ाना है, तो मैं आपको बता देती हूँ कितना कितना बढ़ाना है। यहाँ से आपको तीन इंच पे मार्किंग करनी है। ये देखिए तीन इंच लिया है मैंने। तो यहाँ पर देखिए सेंटर वाला जो शेप है इसे सेंटर से ऐसे ही करके हमने पिन लगा देनी है। इसके बाद तीन इंच पत, ये जो पैटर्न है इसे फैलाएंगे और पिन लगा देंगे। यहाँ पर भी तीन इंच लिया हुआ है और जो लास्ट वाला पैटर्न है यहाँ पर मैंने दो इंच मार्किंग किया है। ये देखिए इस तरीके से। तो इस ये जो पैटर्न है हमारा ये कपड़े के ऊपर अच्छे से फैल जाना चाहिए साइड में और ऊपर और नीचे की तरफ थोड़ा कपड़ा रहना चाहिए। और देखिए मैंने यहाँ पर भी लिख दिया है कि कितना मैंने बढ़ाया है। अब दूसरी तरफ से भी सेम इसी तरीके से बढ़ा लेंगे तीन इंच। इंच टेप से नापते हुए हमने यहाँ पर पिन लगा देनी है। ये देखिए तीन इंच लेंगे, फिर पिन लगा देंगे, फिर से तीन इंच पे मार्किंग कर देंगे और पिन लगा देंगे यहाँ पर। अब हमने दो इंच लेना है और पिन लगा देना है। ये देखिए इसका जो शेप है वो कुछ इस तरीके से आ जाएगा। जब हम इसकी प्लेट्स बना लेंगे तो ये बिल्कुल बराबर से बैठ जाएगा। अब हमने क्या करना है, एज it is यहाँ पर मार्किंग कर देनी है। देखिए पैटर्न के बराबर से मार्किंग कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से यहाँ पर मार्किंग कर रही हूँ। अब नीचे से आप आधा इंच बढ़ा लीजिएगा सिलाई मार्जिन के लिए।
ये देखिए, इस तरीके से हमने हाफ इंच बढ़ा लेना है एक्स्ट्रा। इसके बाद साइड से भी हमने एक से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है और ऊपर की तरफ से पहले हमने एज it is marking करनी है और यहाँ पर ये जो मार्किंग हमने की हुई है इसके अकॉर्डिंग हमने निशान भी बना लेने हैं। सेम इसी तरीके से मैं नीचे की तरफ भी निशान बना रही हूँ। इसके बाद हमने यहाँ पर इसे ऊपर की तरफ से भी आधा इंच बढ़ा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने यहाँ पर मार्किंग कर ली है अच्छे से। अब मैं इसे कटिंग कर रही हूँ। मार्किंग के अकॉर्डिंग ही हमें इसे कट करना है। बराबर से रखते हुए पैटर्न को मैंने कटिंग कर दिया है। साइड से भी इसे कट कर लेंगे। अभी मैंने इसे बढ़ाते हुए ही कट किया है, बाद में हम इसे मार्किंग के अकॉर्डिंग बराबर से रखकर कट कर लेंगे। तो सभी पैटर्न्स देखिए मैंने यहाँ पर अटैच कर दिए हैं और मैं छोटे-छोटे कट लगा रही हूँ ताकि मार्किंग समझने में आसानी रहे और प्लेट्स डालने में पता रहेगा हमें। नीचे की तरफ से भी आप चाहें तो मार्किंग कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो स्लीव साथ में कट की है, तो दूसरी तरफ भी मैं इसी तरीके से मार्किंग कर लूँगी। अब देखिए मैंने इसकी पिंस हटा दी हैं और अब हमें इसकी प्लेट्स बनानी है। तो सबसे पहले आप एक मार्किंग सेंटर में कर लीजिए, इसके बाद हमने इसी इसकी प्लेट्स बनानी है। तो ऊपर वाली मार्किंग और नीचे वाली मार्किंग बराबर से रखेंगे और पिन के साथ इसे अटैच कर देंगे। देखिए एक, एक प्लेट्स लिया है। फिर आप दूसरी तरफ से भी इसी तरीके से मार्किंग को पकड़ते हुए प्लेट्स बना लें। दोनों तरफ के प्लेट्स सेंटर में ही जमेंगी, तो इसका आपको ध्यान रखना है। ये देखिए इस तरीके से हाथ से फिनिशिंग करते जाएंगे और प्लेट्स को पिन के साथ दबाते जाएंगे। टोटल तीन प्लेट्स यहाँ पर आएंगी एक तरफ में। सेम इसी तरीके से हमने दूसरी तरफ की प्लेट्स भी बना लेनी है। ये देखिए दूसरी तरफ की प्लेट्स भी हमने इसी तरीके से बना लेनी है। अच्छे से इसे पिन के साथ अटैच कर लेंगे और अब हमने लगानी है इस पे सिलाई। मार्किंग के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमने सिलाई लगा देनी है इस तरीके से। सिलाई लगाने के बाद अब हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। तो इस तरीके से फैब्रिक को कट कर देंगे। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा था उसे मैंने कटिंग कर दिया है। अब नीचे की तरफ हमने बॉर्डर अटैच करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर इस बॉर्डर लिया है, आप चाहें तो कपड़ा भी ले सकते हैं। कपड़ा लेते हैं तो आपको दो इंच की चौड़ाई इसकी रखनी है और इस तरीके से इसे अटैच करना है। पट्टी लगाएंगे तो भी सेम तरीका ही रहेगा। मैं इस पे बॉर्डर अटैच कर रही हूँ।
बॉर्डर पे सिलाई लगाने के बाद मैंने यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा दिए हैं ताकि अच्छे से ये फोल्ड हो जाए। इसके बाद हमने ये जो मार्जिन है इसे अंदर की तरफ कर लेना है और ऊपर की तरफ से एक सिलाई लगा देनी है। अच्छे से फिनिशिंग के साथ यहाँ पर हमने सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद इस पर आप चाहें तो लेस भी अटैच कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से सीधी सीधी सिलाई लगा देंगे और प्रेस करने पर ही अच्छे से बैठ जाएगा बॉर्डर। एक्स्ट्रा बॉर्डर को हमने कट करके निकाल देना है। इसके बाद देखिए मैं इस पर लेस अटैच कर रही हूँ। आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग यहाँ पर लेस लगा सकते हैं। तो मैंने गोल्डन कलर का लेस यहाँ पर लिया है और इसे इस तरीके से अटैच कर दिया है। लेस के ऊपर हमने डबल सिलाई यहाँ पर लगा लेनी है इस तरीके से। और देखिए स्लीव्स बन के तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।